नमस्कार, मैं Pintu Singh Yadav आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, जिस तरीके से Mukhtar Ansari को बांदा जेल में शिफ्ट किया गया है, उसकी लगातार जो है मुश्किलें बढ़ती नज़र आ रही है और एक और मुश्किल जो है Mukhtar Ansari के सामने आ गई है, जिसको लेकर POLICE जो है जेल में जाकर Mukhtar Ansari से पूछताछ कर सकती है, क्योंकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हर जगह पेशी हो रही है और जिस तरीके से पूरे देश में कोरोना का कहर चल रहा है, उसको लेकर जो भी सुनवाई है वो कहीं ना कहीं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हो रही है, जिसमें फिजिकली बयान लेने में लोगों को दिक्कत हो रही है, समस्या हो रही है। तो उन्हीं सब चीज़ों में से एक ऐसा मामला Mukhtar Ansari पर दर्ज है, जिसमें POLICE जेल में जाकर Mukhtar Ansari से पूछताछ कर सकती है और गवाह के तौर पर, एविडेंस के तौर पर उस चीज़ का सबूत जो है वो जुटा सकती है। पूरा मामला क्या है, पूरा माजरा क्या है बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि NewsLIVE चैनल को सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जुड़ जाइए। शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। बात करें तो आजमगढ़, जो कि एक उत्तर प्रदेश का जिला है और आजमगढ़ जो है वो अखिलेश यादव का क्षेत्र है। वहाँ पर कुछ साल पहले जो है एक बहुत बड़े घटना घटी थी, एक बहुत बड़ा वारदात हुआ था, जिसमें कि ठेकेदारी को लेकर वर्चस्व की लड़ाई हो गई थी और उस वर्चस्व की लड़ाई में जो था वो एक मजदूर का मौत हो गया था। ये घटना जो था वो 2014 में आ गया था और जब ये एक मजदूर का मौत हुआ ठेकेदारी के मामले में, तो कहीं ना कहीं Mukhtar Ansari पर आरोप मढ़ दिया गया कि Mukhtar Ansari के गैंग जो लोग के लोग थे वो इस प्रकार की कार्रवाई का अंजाम दिए, जिसमें एक मजदूर की मौत हो गई, जिसमें कि गैंगस्टर कोर्ट में जो ये मामला है वो दर्ज कर दिया गया और गैंगस्टर कोर्ट जो है वो इसकी पूछताछ कर रहा है। और ये घटना जो है वर्चस्व की लड़ाई में हुई थी और कहीं ना कहीं Mukhtar Ansari का इसमें नाम जो था वो शुमार था। बात करें तो जिस तरीके से Mukhtar Ansari का जब ये नाम शुमार हुआ तो 2020 में जो वहाँ के एसपी थे त्रिवेणी सिंह जो हैं वो गैंगस्टर एक्ट के तहत Mukhtar Ansari पर मुकदमा दर्ज कर दिया और मुकदमा दर्ज कर दिया तो ये मामला जो है पूरा का पूरा गैंगस्टर कोर्ट में चल गया है। और अब इसी मामले की फाइल जो है वो खुलती नजर आ रही है और आजमगढ़ में Mukhtar Ansari की पेशी होनी थी, लेकिन कहीं ना कहीं कोरोना के चलते वहां पर पेशी नहीं हो पाए और वर्चुअल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आजमगढ़ में उनकी पेशी हुई, जिसके बाद जो है POLICE की जो प्रशासनिक व्यवस्था है, जो गैंगस्टर कोर्ट है, वो कहीं ना कहीं उसके जो वकील हैं वो पूछताछ के लिए Mukhtar Ansari को बांदा जेल में जाएंगे और वहीं पर उसकी पूछताछ करेंगे और वहीं से जो एविडेंस है वो इकट्ठा करेंगे, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें बढ़ सकती है, क्योंकि उसी एविडेंस के ऊपर जो है, उसी गवाह के ऊपर जो है कहीं ना कहीं Mukhtar Ansari को सज़ा देनी है और ये पूछताछ जब होगी तो खुलासे कई सारे चौंकाने वाले हैं। बात करें तो इस मुकदमे को जो है एमपी एमएलए कोर्ट में Mukhtar Ansari ने कहा है, उनके वकील जो है उन्होंने कहा है कि इस मुकदमे को एमपी एमएलए कोर्ट में स्थगित करना चाहिए, यानी कि ट्रांसफ़र करना चाहिए ताकि वहां पर इस मामले की सुनवाई की जा सके। तो वहीं वकील के पक्ष का आधार, यानी कि जो इनके वकील हैं वो क्या पक्ष देते हैं, ये भी मैटर करने वाला है। अगर इसमें से कुछ गड़बड़ियां पाई जाती है तो Mukhtar Ansari की जो सज़ा है वो कहीं ना कहीं निर्धारित हो जाएगी और Mukhtar Ansari को पूरे ज़िंदगी जेल में ही रहना होगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि जब लोग जो है, जो कोर्ट जुडिशियल मामला है तो Mukhtar Ansari से जब पूछताछ होती है और इनके वकील के दलील को सुना जाता है और उस दलील पर और Mukhtar Ansari के बयान पर जो फैसला आएगा उसके अनुसार कौन सी सज़ा मिलती है या फिर Mukhtar Ansari बरी हो जाता है, ये बेहद देखना दिलचस्प होने वाला है। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स के जरिए हमें ज़रूर बताइए। जानकारी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब कर कर जरूर जुड़िए। धन्यवाद।